फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gardening tips with Abhay में। मैं आपका गार्डनर दोस्त अभय आपका हमारे YouTube चैनल पर स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स देखिए, wandering jew वाइन का देखिए प्लांट है, जो कि आज हम इसकी care के बारे में बात करने वाले हैं। और देखिए, मैंने एक छोटे से ये टब जो होते हैं इसमें ये लगाया हुआ है और ये बहुत छोटी सी ये कटिंग लगाई थी और इसने देखिए इस wandering jew ने पूरी अच्छी तरह से इसको कवर कर लिया है। और आप देख सकते हैं ये जैसे इंडोर प्लांट है, लेकिन मैंने इसे आउटडोर ही रख रखा है। तो देखिए उसमें कलर भी देखिए कितने सुंदर आ रहे हैं। और ये जो पर्पल के बाद ये जो न्यू शूट अब ग्रीन निकली है, ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है ये कलर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस वाइन को जो आज हम इसकी PROPOGATION और care के बारे में बात करने वाले हैं। तो इसको जो प्रोपोगेट पहले बात कर लेते हैं किस सोइल में आपको इसकी कटिंग लगानी है। तो आप खाली सैंड का मिक्सचर भी ले सकते हैं इसकी कटिंग को उगाने के लिए। आप कैसे भी मिट्टी में इस प्लांट को लगा दें, बहुत ही अच्छी तरह से grow होगा। वैसे आइडियल जो मिट्टी होती है वो fifty percent garden soil, twenty percent compost और थर्टी परसेंट सैंड का मिक्सचर, ये आइडियल सोयल होती है इसके लिए। उसमें आपको क्या करना होगा, आप जैसे देखिए इस टाइम पे ऐसे एक कटिंग तोड़ लाएँ, कहीं से भी एक कटिंग तोड़ लें इस तरह से, और कुछ नहीं करना है, इसी कटिंग को आपको नॉर्मली ऐसे ही मिट्टी में लगा देना है अच्छी तरह से, और उसके बाद इसे पानी दे दें। और ये कटिंग easily आराम से आपकी, अगर आपने आज कटिंग लगाई, एक हफ्ते बाद आपको इसमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट होनी दिख जाएगी। इतना इजी होता है इसको प्रोपोगेट करना। और आप इसे इंडोर भी लगा सकते हैं और हैंगिंग बास्केट के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्लांट होता है, क्योंकि इसकी देखिए देख सकते हैं इसमें कैसे ये साइड निकल के आ रही हैं। तो ये प्लांट्स हैंगिंग बास्केट में ही बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है, आप चाहे तो गमले में भी लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स इस प्लांट को आप जो वाटरिंग करें वो जब भी करें जब ये अच्छी तरह इसकी सोयल ड्राई हो जाए, वरना इसमें फंगस की वजह से इसकी जो प्लांट होते हैं वे गल भी जाते हैं और अच्छे कलर नहीं आते हैं उसके बाद। और देखिए लीव्स देखिए कितनी शाइनी है, तो उसके लिए आपको इसमें कंपोस्ट ही फर्टिलाइज़र ज़रूर दें इसमें। तो कम कंपोस्ट बनाने के लिए एक मुट्ठी आप कम कंपोस्ट ले लें और उसको एक लीटर पानी में डाल, एक लीटर पानी में भिगो कर रख दें और उसके बाद उसे एक लीटर पानी को पाँच लीटर पानी में मिला लें चौबीस घंटे बाद, और वो अपने प्लांट में आप दे सकते हैं। वो कंपोस्ट ही कहते हैं उसे, और आप easily अपने घर पे बना सकते हैं। आप मस्टर्ड के फर्टिलाइज़र भी इसे दे सकते हैं। एक मुट्ठी मस्टर्ड केक लेके सौ ग्राम आप एक लीटर पानी में रखें और तीन से चार दिन बाद आप उसे दस लीटर पानी में मिला लें और बाद में अपने प्लांट में दे दें। तो उससे बहुत ही अच्छी जो बर्निंग जो का प्लांट है ग्रोथ करता है। और इसकी आप पिंचिंग ज़रूर करें। जैसे देखिए इस टाइम पे एक शूट आ रही है, तो अगर मैं इसकी पिंचिंग कर दूँ तो नीचे वाली देखिए जो ग्रोथ है आप देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से होंगी, नीचे की शूट में से अच्छी ग्रोथ होगी और यह प्लांट आपका एकदम से बुशी बन जाएगा। जैसे आप एक कटिंग लगाते हैं तो आप उसके लिए पिंचिंग ज़रूर कर दें जब उसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाए, जब करें, उससे पहले ना करें, जब ये अच्छा रिजल्ट प्राप्त होगा आपको। तो फ्रेंड्स ये देखिए आज की care थी wandering jew की। अब अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। Okay friends, take care, happy gardening.